Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Guys यहाँ पे हम लेकर के प्रेजेंट हैं सूचना तकनीकी के महत्वपूर्ण टॉपिक शिक्षा एवं सूचना तकनीकी। और देखेंगे यहाँ पर 20 लिखा गया है, बट 20 प्रश्न नहीं लेकर के प्रेजेंट है। यहाँ पे लगभग ऑलमोस्टली करके हम 40 क्वेश्चन आपको इंक्लूड करेंगे और बहुत बढ़िया प्रश्न है, कलेक्ट किया गया है कई बुक से, तो कहीं नहीं मिलेगा यदि आपने इसे नहीं देखा तो। देखिए यहाँ पे पहला हमारा प्रश्न बन रहा है यहाँ पर कि मध्यम मध्यमों का मुख्य रूप है, तो मध्यमों का मुख्य रूप क्या है? माध्यमों का मुख्य रूप यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने चार ठो प्रेजेंट है, तो चारों ऑप्शन में से आपका सही होगा। यहाँ पे एक सेकेंड, यहाँ पे मुद्रित माध्यम, दूसरा है हमारा अमुद्रित माध्यम, उपर्युक्त में से दोनों, तो यही ऑप्शन आपका सही होगा। प्रभावशाली माध्यम होता है, तो प्रभावशाली माध्यम क्या होता है? इसमें दूरदर्शन होता है, रेडियो होता है और अमुद्रित माध्यम उपर्युक्त में से सभी, तो इसमें भी हमारा डी ऑप्शन दिस करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे देखेंगे दूरदर्शन क्रियाशील रखता है, किसको रखता है? दृश्य इंद्रिय को, श्रव्य इंद्रिय को, उपयुक्त में से दोनों, किसी को भी नहीं, तो यहाँ पे भी तीसरा का हमारा श ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी सी, उपयुक्त में से दोनों। नेक्स्ट है अनुमुदित माध्यम है, तो एक इसमें से कौन सा हमारा सही हो जाएगा? चौथे ऑप्शन का हमारा स इसमें से भी सही होगा, रेडियो भी है और दूरदर्शन भी है, तो यहाँ पे दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट अभिसूचना प्रणाली के घटक है, तो इसमें पांचवा का हमारा हो जाएगा द सही हो जाएगा, उपर्युक्त में से सभी। अभिसूचना का जो है यहाँ पे आपका सॉफ्टवेयर भी हो जाएगा, हार्डवेयर हो जाएगा, कम्युनिकेशन भी, संप्रेषण भी हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका ये हो जाएगा सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पे, तो अभिसूचना प्रणाली के संचालक के अंग हैं, तो कौन सा है? चार ऑप्शन आपके सामने प्रेजेंट है, तो आई होप कि आपने देख लेंगे। पहला क्या यहाँ पर है? पहला हमारा ऑप्शन है कि प्रदत्तों के माध्यम, संचालन और निश यहाँ पे प्रदत्तों का विश्लेषण करना, निष्कर्ष अथवा अधिसूचना, तो यहाँ पर भी हमारा ऑप्शन हो जाएगा सभी, ऑल अबाउट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है, समझिए तो यदि इग्नोर किया तो ये क्वेश्चन मिस हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखेंगे संप्रेषण की विशेषता क्या होती है, तो संप्रेषण की विशेषता होती है यहाँ पे हमारा द ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त में से सभी, उपर्युक्त में से सभी हो जाएगा। विचारों की गहनता, पारस्परिक अंतःक्रिया, अनुभवों तथा भावनाओं का आदान प्रदान करना, ये हमारा हो जाएगा। तो इसमें हमारा आंसर बनेगा सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रेषण का कार्य होता है तो ज्ञानेंद्रियों को क्रियाशील करना, कर्मेंद्रियों को क्रियाशील करना, अनुभूति करना, उपर्युक्त में से सभी। तो तीसरा का हमारा उपर्युक्त में से सभी ऑप्शन सही हो जाएँगे। नेक्स्ट है, पाठ्य वस्तु विश्लेषण विधि का प्रयोग किया जाता है। तो विश्लेषण विधि का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तो यहाँ पे हमारा स सही हो जाएगा। देखेंगे कि दार्शनिक शोध में और ऐतिहासिक शोध दोनों में किया जाता है, तो इसलिए ऑप्शन ए सही हो जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं तो विषय वस्तु विश्लेषण विधि में प्रयुक्त करते हैं, तो क्या प्रयुक्त करते हैं? तो यहाँ पे हमारा भी सही ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पर ये हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मुख्य माध्यम होता है, हार्डवेयर उपकरण भी होता है, दोनों ही होते हैं तो महत्वपूर्ण, तो इसलिए दोनों हो जाएँगे। कक्षा में संप्रेषण का प्रारूप होता है तो किस तरह का होता है? अशाब्दिक संप्रेषण होता है, शाब्दिक संप्रेषण होता है। तो इसमें जो है दोनों संप्रेषण होते हैं, कम्युनिकेशन बोथ यहाँ पे हो जाएँगे, हमारा सदिश करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि अशाब्दिक संप्रेषण का आकलन किया जाता है, तो अशाब्दिक संप्रेषण का आकलन जो है ग्लोवे की प्रविधि से किया जाता है, तो हमारा यहाँ पे ऑप्शन स सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये है कुछ सेल्फ टाइप किया हुआ हुआ प्रश्न भी आपको लेकर के आए हुए हैं। तो देखेंगे शिक्षण सहायक सामग्री का मुख्य प्रकार क्या है, तो यहाँ पे देखेंगे हम, हमारा ऑप्शन चार्ट है सामने आपको दिख रहा है, तो हम चार ऑप्शन आई होप आपने देख लिए होंगे और मैं इसके उत्तर बताने वाली हूँ। तो दृश्य सामग्री और श्रव्य सामग्री, दृश्य श्रव्य सामग्री दोनों उपर्युक्त में से सभी, तो यहाँ पे हमारा उपर्युक्त में से सभी ऑप्शन सही हो जाएँगे। नेक्स्ट है कि दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री का उपयोग होता है, तो किसमें उपयोग किया जाता है गाइस? तो आई होप आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। हमारा दूसरे का ऑप्शन सही हो जाएगा, द का सही हो जाएगा, उपर्युक्त में से सभी। तो क्या हो जाएगा? शिक्षण को रोचक बनाना, एक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का सक्रिय करना, शिक्षण कौशलों का विकास करना। नेक्स्ट देखेंगे श्रव्य सहायक सामग्री का उपयोग करते हैं तो किसमें करते हैं? तो तीसरे का हमारा ब सही हो जाएगा। किसमें करते हैं? शुद्ध उच्चारण के में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, अगले पेज पे आ जाते हैं। तो यहाँ पर ये आई होप कि ये हो गया होगा क्वेश्चन हमारा, नहीं हुआ है, देख लेते हैं। श्रव्य सहायक सामग्री का उपयोग करते हैं तो किसमें करते हैं? तीसरे का शायद हो गया था तो ब होता है, आप मार लिए होंगे। नेक्स्ट में देखिए दृश्य सहायक सामग्री का उपयोग किसमें करते हैं? तो आपको पता ही होगा दृश्य सामग्री का प्रयोग शुद्ध लेखन के लिए करते हैं। नेक्स्ट देखेंगे दूरदर्शन का शिक्षण में उपयोग करते हैं, किसके लिए दूरदर्शन का शिक्षण में प्रयोग करेंगे? तो द का हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, सभी हो जाएगा। शुद्ध उच्चारण के लिए, शुद्ध लेखन के लिए, शुद्ध सुनने के लिए करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा छठवां प्रश्न है, तो देखेंगे छठवें प्रश्न में एक कट हो गया है। तो संरचनाओं के विकास में प्रयुक्त करते हैं। क्या वस्तुओं को, मॉडल को और आकृतियों को और उपयुक्त में से सभी? तो यहाँ पर आकृति होगा, ये यहाँ पर आकृतियों का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे द हो जाएगा सभी। नेक्स्ट सीरीज की तरफ बढ़ते हैं। ये तो था, बट इससे भी महत्वपूर्ण लेकर के आए हुए हैं, ये है, कहीं नहीं जाइए, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा एवं सूचना तकनीकी के ये भी प्रश्न कुछ कलेक्शन किया गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा बन रहा है कि सूचना तकनीकी से क्या अभिप्राय है। सूचना तकनीकी एक ऐसी प्रक्रिया जिसके माध्यम से जो है ज्ञान को क्या किया जाता है, जानकारी को विभिन्न तकनीकियों के माध्यम से प्रेषित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बन रहा है कि अनुदेशन को परिभाषित करिए। अनुदेशन शिक्षण बिना वास्तविक शिक्षक की उपस्थिति में अधिगम उपलब्ध कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुदेशन कितने प्रकार के होते हैं? तो अभिक्रमित अनुदेशन, कंप्यूटर आधारित अनुदेशन दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे दिया है कि अभिक्रमित अनुदेशन से क्या अभिप्राय है? तो शिक्षण सामग्री को छोटे-छोटे हिस्सों में बदल करके छात्रों के सामने प्रस्तुत करना, जिसे उनका अधिगम और अधिक प्रभावशाली हो सके। नेक्स्ट है, अभिक्रमित अनुदेशन का संप्रत्यय किसके द्वारा प्रदान किया गया है? तो बी एफ स्किनर के द्वारा किया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक क्वेश्चन पूछा गया था। और देखते हैं नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। अभिक्रमित अनुदेशन, जान लो कि इसमें से वीडियो बना है, एक क्वेश्चन पूछ चुका है। आप पेपर यदि मॉडल देख चुके होंगे जो 2018 का पेपर हो चुका है तो आप कर लेंगे। एक क्वेश्चन पूछ चुका था, आप देख लेंगे कि अभिक्रमित अनुदेशन का संप्रत्यय किस पर आधारित होता है, तो ये बी एफ स्किनर के द्वारा। यहाँ पे देखेंगे अभिक्रमित अनुदेशन को कितने भागों में डिवाइड किया गया है, तो ये तीन भाग है। पहला क्या है, रेखीय अनुदेशन, किसने दिया? स्किनर। शाखीय अनुदेशन नॉर्म क्रार्डर ने दिया था। और नेक्स्ट है मैथमेटिक्स अनुदेशन जो है गिलबर्ट ने दिया है। बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस बार मैं बोल रही हूँ कि ये वेरी इंपॉर्टेंस, ठीक है, वेरी है। अब इसको आईएमपी मान लेंगे, आईएमपी मान के चलेंगे क्योंकि इसमें से एक पक्का पूछेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हमारा। यहाँ पे रेखीय अनुदेशन क्या है? रेखीय अनुदेशन की शुरुआत स्किनर ने की थी और इसमें शिक्षण मशीन की सहायता से अनुदेशन प्रदान किया जाता था। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर शिक्षण मशीन का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो यहाँ पर शिक्षण मशीन का निर्माण जो है सिडनी, ये भी क्वेश्चन शायद पूछा गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। 1930 में सिडनी एल फ्रेसी द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है आईसीटी से क्या अभिप्राय है? सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी को शिक्षण के क्षेत्र में उपयोग कर के शिक्षण अधिगम प्रक्रिया और अधिक प्रभावी बनाया जाता है। तो आईसीटी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इसका फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछ देगा। तो आई से होता है इंफॉर्मेशन, सी से कम्युनिकेशन और टी से टेक्नोलॉजी होता है। तो ये है इसके एरिया में लर्निंग प्रोसेस होता है, अधिक प्रभावशाली होता है। इससे देखेंगे अधिगम अनुभव शंकु क्या है। तो अधिगम अनुभव शंकु का निर्माण एडगर डेल द्वारा किया गया था। इसके माध्यम से अधिगम में अधिकतम ज्ञान इंद्रियों द्वारा प्रयोग करना समझाया गया। शिक्षण मॉडल किन्हें कहा जाता है? शिक्षण मॉडल अधिगम प्रक्रिया को शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए मॉडल का उपयोग किया जाता है, जिसे टीम टीचिंग, ग्रुप टीचिंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे देखेंगे साइबरनेटिक्स क्या है। यहाँ पे शिक्षण में मशीनों का उपयोग करना ही साइ साइबरनेटिक्स के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन पूछ सकता है, बहुत ही महत्वपूर्ण, तो इसको आप I am P मान के चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अस, असर से असर के संबंध में समझाइए, तो क्या है, तो इसको देखते हैं। इधर आपको ये है, यहाँ पे देखते हैं कि annual states of education for, एक सेकेंड, फॉर रूरल इंडियन को असर नाम से जाना जाता है और यह एक रिपोर्ट है जिनमें ग्रामीण शिक्षा के संबंध में जानकारी प्रस्तुत की जाती है। नेक्स्ट देखेंगे संप्रेषण क्या है, तो वक्ता द्वारा किसी माध्यम का उपयोग करके श्रोता तक अपनी बात को पहुंचाया जाता है, संप्रेषण कहलाता है। संप्रेषण हमने बताया कि टू टाइप्स का होता है, शाब्दिक अशाब्दिक संप्रेषण होता है। अब देखेंगे कक्षागत संप्रेषण किस प्रकार का संप्रेषण होता है, तो कक्षागत संप्रेषण को सामूहिक संप्रेषण के अंतर्गत रखा जाता है और यह समिति क्षेत्र में होने वाला औपचारिक संप्रेषण होता है। नेक्स्ट देखेंगे शिक्षण की कितनी अवस्थाएँ होती है, तो शिक्षण की मुख्य रूप से तीन अवस्थाएँ होती हैं, पूर्व क्रियावस्था, अंत क्रियावस्था और उत्तर क्रियावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, लोकतांत्रिकात्मक तंत्रात्मक शिक्षण प्रक्रिया को परिभाषित करिए। तो कक्षा में शिक्षक एवं छात्रों की समान भागीदारी से होने वाली प्रक्रिया जिसमें सभी को अपनी बात रखने का सम्मान अवसर प्राप्त हो सके। सूक्ष्म शिक्षण के संबंध में बताइए, तो सूक्ष्म शिक्षण एक सरलीकरण शिक्षण प्रक्रिया है जिसे छोटे आकार की कक्षा में संपन्न किया जाता है। तो डी डब्ल्यू एलन ने इसका किया था, तो यूपी टेट में ये पूछा हुआ था, बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट देखेंगे भारत में शिक्षा सूक्ष्म शिक्षण की शुरुआत किसके द्वारा किया गया, तो इन्हीं के द्वारा किया गया था।
भारत में देखेंगे सूक्ष्म शिक्षण का प्रयोग कब किया गया था? तो 1974 में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? तो डी डब्ल्यू एलन के द्वारा किया गया था। तो ये हमारी सीरीज फिनिश हुई और आई होप आपको अच्छा लगेगा। कमेंट भी करेंगे, कोई कमेंट भाई कुछ लोग कमेंट करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं, ज़रूर कमेंट करिए। लाइव क्लास भी पढ़ाएंगे आप लोगों को, अभी थोड़ा से व्यस्त चल रहे हैं।